हेलो एवरीवन, तो चलिए कल के मार्केट का एनालिसिस कर लेते हैं, देखते हैं कैसे हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं, क्या मेन सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस रहने वाले हैं। दोस्तों कल हमने डिस्कशन किया था कि मार्केट यहाँ से रिवर्स हो सकता है, अच्छा रिवर्स हो गया है, क्या ये रिवर्सल कॉन्टिन्यूसली चलेगा नहीं चलेगा ये हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले चलते हैं यहाँ पर डेली टाइम फ्रेम में एंड देखते हैं मार्केट ने आज कैसी कैंडल बना के दी है। Yes everyone, daily time frame में अगर हम यहाँ पे Nifty की बात करेंगे तो आज काफ़ी अच्छी एक कैंडल मिली है हमें बुलिश की, और इस रिवर्सल की दोस्तों कल हमने बात की थी, ठीक है, अपने मार्केट एनालिसिस की वीडियो में। अब अगर हम यहाँ पे देखें, देखिए यहाँ पे ये प्रॉपर बुलिश रिवर्सल नहीं है, क्योंकि अगर हम इन दोनों कैंडल्स को मिलाएंगे तो ये बुलिश पियर्सिंग की कैंडल भी नहीं बन रही है। मतलब कैंडल अगर हम सिंगल कैंडल देखें तो बुलिश की है, बट इन दोनों को कैंडल को अगर मिला के देखें तो बुलिश पियर्सिंग की कैंडल नहीं बन रही है। अगर यहाँ पे लगभग 500 के आसपास मार्केट क्लोज होता तो ये बुलिश पियर्सिंग की कैंडल बन जाती। तो दोस्तों यहाँ पर क्या सिनेरियो है, मार्केट में एक नेगेटिव कैंडल दोबारा से भी बन सकती है रेड कलर की। ओके, इतना भी ज़्यादा बुलिश कैंडल नहीं है ये। 15 मिनट के टाइम फ्रेम में आते हैं, उससे पहले दोस्तों यहाँ पे हम मार्क करेंगे इसी कैंडल का सपोर्ट, ओके, जो कि 21,136, ये हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है एज अ सपोर्ट, ठीक है। 15 मिनट के टाइम फ्रेम में आ जाएंगे एंड यहाँ पर अगर हम मार्केट को देखें दोस्तों तो मार्केट में सबसे पहले तो 50 EMA लगाएंगे, जिसके ऊपर मार्केट अभी आ चुका है, बट सस्टेन नहीं हुआ है। सस्टेन कब होगा? जब यहाँ पे इसका रीटेस्ट करके एंड फिर ऊपर की तरफ जाए दोस्तों तो मार्केट सस्टेन हो सकता है। ये टोटल जो मूवमेंट आया है डाउन साइड का, इसका अगर हम फिबोनाची रिट्रेसमेंट मार्क कर लें तो लगभग दोस्तों 50% तक मार्केट जा चुका है। लेकिन जिस हिसाब से मार्केट ने प्राइस एक्शन बनाया है ये कॉन्टीन्यूसली ऊपर की तरफ चल सकता है। एंड इसका जो नेक्स्ट लेवल है दोस्तों वो है 21,618 एंड बहुत ज़्यादा बुलिश हो गया दोस्तों, तो नेक्स्ट टारगेट का लेवल आपका है 21,751। तो ये दो कॉल साइड के टारगेट के लेवल रहेंगे। अब हम यहाँ पे ट्रेड कैसे एग्जीक्यूट कर सकते हैं दोस्तों, अगर आप यहाँ पे ये सोचें कि मार्केट बेरिश हो जाए तो वो सोचने से पहले यहाँ पर देख लीजिए आप बॉलिंजर बैंड 15 मिनट के टाइम फ्रेम में, तो जिस हिसाब से बॉलिंजर बैंड एक्सपैंड है दोस्तों दोनों ही तरफ से, मतलब मार्केट कॉन्टीन्यूसली बुलिश हो सकता है। ओके, अगर मार्केट कल कॉन्टीन्यूसली बुलिश हो सकता है होता है दोस्तों तो ये हमारे लेवल्स रहेंगे। और अगर मार्केट यहाँ पे फ्लैट ओपन होता है या फिर नीचे की तरफ आता है तो हमें क्या करना है, देखिए इसका एक्सपैंड तो खत्म हो जाएगा फिर, ठीक है ना, बॉलिंजर बैंड का। हो सकता है मार्केट साइडवेज रहे या फिर वापस नीचे की तरफ आए। अगर ऐसा होता है, मतलब मार्केट कॉन्टिन्यूसली ऊपर की तरफ नहीं चलता है, तो हमें कैसे ट्रेड करने हैं, बॉलिंजर बैंड को बंद करेंगे, 50 EMA को भी दोस्तों यहाँ पे बंद करेंगे और सिंपली हमें यहाँ पर क्या करना है, देखिए यहाँ से आप ऐसे करके एक ट्रेंड लाइन मार्क कीजिए और इसको ऊपर की तरफ कर दीजिए। अगर आप देखेंगे एग्जैक्टली मार्केट एक इंक्लाइन चैनल के अंदर है दोस्तों, तो मार्केट यहाँ पे इस चैनल के अंदर भी हो सकता है। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है या गैप डाउन ओपन होता है दोस्तों तो फिर हमारा डाउन साइड का टारगेट का लेवल यही चैनल रहेगा। ओके, और अगर यहाँ से हमें फिर से रिवर्सल मिलता है तो फिर से हम कॉल साइड का इस चैनल के अपर लेवल तक ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। ध्यान रखिए बहुत एग्रेसिवली अगर पुट साइड जाना है तो ये लो टूटना चाहिए एटलीस्ट 21,214, उसके बाद हम पुट साइड जा सकते हैं जिसमें टारगेट का लेवल 21,136 का रहेगा। तो दोस्तों ये ओवरऑल एनालिसिस है अपना Nifty का। एक चीज़ और ध्यान रखिए, अगर कल मार्केट में गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है इस चैनल के सेंटर में दोस्तों, तो आपको बहुत ही सेफली ट्रेड करना है, क्योंकि वहाँ से दोस्तों या तो मार्केट ऊपर की तरफ भी निकल सकता है और या फिर डाउन साइड भी आ सकता है। और जब दोनों ही तरफ मार्केट में ट्रेड आने की मतलब प्राइस एक्शन के चलने की चांसेस होते हैं तो वहाँ पे थोड़ा सा रिस्क ज़्यादा हो जाता है। तो, तो बेसिकली दोस्तों अगर आप 15 मिनट के टाइम फ्रेम में ट्रेड करते हैं तो 15 मिनट की पहली कैंडल का अगर ब्रेकआउट होता है तो हम कॉल साइड की तरफ के ट्रेड एग्जीक्यूट कर पाएंगे, एंड अगर ब्रेकडाउन होता है तो हम पुट साइड की तरफ के ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो ये स्ट्रैटेजी को हम लेके चलेंगे कल के दिन के लिए। अगर हम इसके ओ आई डेटा की बात करें, कल दोस्तों एक्सपायरी भी है, ये भी ध्यान रखिए, कल मंथली एक्सपायरी है तो वॉलेटाइल रह सकता है मार्केट। ओके, Nifty की पीसीआर वैल्यू देखेंगे 0.82, तो ये कल से बढ़ी हुई है दोस्तों, बट स्टिल नेगेटिव है। अगर कॉल साइड का ओ आई डेटा देखेंगे 22,000 एंड पुट साइड का ओ आई डेटा देखेंगे 21,000। दोस्तों हम अभी ऐसे स्टेज पर हैं Nifty में, हम यहाँ से 21,000 की तरफ भी बढ़ सकते हैं, ठीक है, मार्केट जा सकता है दोस्तों 21,000। एंड अगर हम यहाँ से लेवल देखें तो 22,000 तो नहीं, बट 21,750 तक भी हम मूव कर सकते हैं दोस्तों, अगर मार्केट में अच्छे फास्ट मूवमेंट मिल जाते हैं कल के दिन में हमें। ओके, और अगर मार्केट कल गैप अप ओपन होता है, अगर ये चैनल ख़राब हो जाता है दोस्तों, गैप अप ओपन हुआ तो चांसेस ज़्यादा हैं कि मार्केट थोड़ा बहुत नीचे आके फिर से मार्केट ऊपर की तरफ रिवर्स हो जाए, ठीक है। तो ये ओवरऑल सिनेरियो रहेंगे कल के दिन में मार्केट के अपने Nifty में। अब अगर दोस्तों हम आगे बढ़ें एंड बात करें Banknifty की, यस एवरीवन, तो ये Banknifty का चार्ट पैटर्न है 15 मिनट के टाइम फ्रेम में। अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो मार्केट ने एग्जैक्टली ये जो हमने एक ट्रेंड लाइन मार्क की थी 45,465 इस आसपास जाके एंड फिर से रिजेक्शन मार्केट लेके नीचे आ गया था। अभी इसमें क्या सिनेरियो निकल कर आ रहा है, देखिए इसमें हम डेली टाइम फ्रेम में आ जाएंगे और सबसे पहले देखेंगे कैंडल। तो अगर आप इसमें कैंडल देखेंगे दोस्तों तो ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग मतलब रिवर्सल की ऐसी कुछ खास कैंडल है नहीं, बट यहाँ पे आप ये लेवल पे देखेंगे तो यहाँ पे बेसिकली क्या हुआ है, मार्केट गैप डाउन तो खुला बट बुलिश हो गया है दोस्तों। ओके, तो यहाँ पे ये कॉन्टिन्यूसली ऊपर की तरफ रह सकता है इस पैटर्न के अकॉर्डिंग, या तो इनडिसाइसिव कैंडल बन सकती है या फिर कॉन्टिन्यूसली ऊपर की तरफ रह सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे इसे डिलीट करेंगे और देखते हैं कैसे ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं हम कल के दिन के लिए। 15 मिनट के टाइम फ्रेम में आ जाएंगे दोस्तों और यहाँ पे हम सबसे पहले देखेंगे 50 EMA। अगर आप Banknifty को देखेंगे 50 EMA में तो मार्केट स्टिल 50 EMA के नीचे है, मतलब अभी नेगेटिव मूव को ही सपोर्ट कर रहा है। तो दोस्तों सबसे पहले तो ये हाई ब्रेक होना चाहिए Banknifty के अंदर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है 45,477। अगर ये किसी भी तरीके से मार्केट गैप अप ओपन होता है या फ्लैट ओपन होता है एंड ये ब्रेकआउट कर देता है दोस्तों इसके ऊपर, तो मार्केट कॉन्टिन्यूसली बुलिश रह सकता है। एंड उस कंडीशन में दोस्तों इस पूरे मूव का हम फिबोनाची रिट्रेसमेंट लगाएंगे एंड इसके अकॉर्डिंग दोस्तों 78% तक मतलब 46,151 तक मार्केट कॉन्टिन्यूसली मूव आपको दे सकता है, ठीक है। तो ये ओवरऑल व्यू हो गया Banknifty का।
अगर हम यहाँ पे बॉलिंजर बैंड लगाएं, आप यहाँ देखेंगे दोस्तों बॉलिंजर बैंड बिल्कुल भी एक्सपैंड नहीं है, बट अगर कल गैप अप ओपन होता है तो ये एक्सपैंड हो जाएगा। इस ये आप हमने आपके सामने ये लेवल लगाया, इसका भी ब्रेकआउट होता है साथ में, तो कॉन्टीन्यूसली दोस्तों मार्केट ऊपर की तरफ चल सकता है। और हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं दोस्तों, देखिए टारगेट का लेवल तो ये रहेगा 46,151। अगर ब्रेकआउट करता है तो ये हमारा टारगेट का लेवल रहेगा, बट फिर भी दोस्तों ध्यान रखिएगा अगर मार्केट को साइडवेज वगैरह होना है तो ये एक अच्छा लेवल है, आप ट्रैप ना हो इसलिए स्टॉप लॉस वगैरह ज़रूर लगा के रखें। और साथ ही साथ में अगर आप चाहें दोस्तों तो यहाँ पे हम ऐसे करके एक चैनल भी ड्रॉ कर सकते हैं। तो बेसिकली अगर मार्केट ब्रेकआउट देता है और इसके ऊपर अगर हमें किसी तरीके से रीटेस्ट मिल जाए दोस्तों, उसके बाद ऊपर चलता है तो हमें थोड़े सेफ ट्रेड मिल सकते हैं कॉल साइड के, ठीक है। तो ये ओवरऑल स्ट्रैटेजी रहेगी। अगर मार्केट यहाँ से नीचे घूमता है तो दोस्तों हमें पुट साइड के ट्रेड करने का मौका मिल सकता है और वो हमें लेके आ सकता है फिर से इस चैनल के लो पॉइंट तक। तो ये लेवल आप काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मार्क करके रखें 45,477 दोस्तों यहाँ कहीं आपको ट्रैपिंग का सिनेरियो मिलेगा Banknifty में कल के दिन में, अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है। अगर दोस्तों मार्केट ओपन होता है गैप डाउन तो यहाँ पे क्या सिनेरियो रहेंगे। देखिए गैप डाउन की कंडीशन में दोस्तों ये लो टूटना चाहिए, मतलब कौन सा लो, ये जो आज मार्केट ने लगाया है 44,561। अगर ये लो टूटता है मार्केट, देखिए गैप डाउन ओपन हो तब भी मार्केट ऊपर की तरफ रिवर्स हो सकता है, ध्यान रखिए क्योंकि चैनल के अंदर है फिलहाल मार्केट। अगर ये लो टूटता है 44,561 तो हम यहाँ पे अच्छे पुट साइड के ट्रेड कर सकते हैं, हमें मिल सकते हैं अच्छे पुट साइड के ट्रेड एंड जिनका टारगेट रह सकता है 44,200 के लेवल तक। मतलब ये जो ट्रेंड लाइन है दोस्तों, अगर हम आपको ये ट्रेंड लाइन दिखाएं डेली टाइम फ्रेम में तो देखिए हमने ये ट्रेंड लाइन मार्क की है दोस्तों यहाँ से ओवरऑल, ओके। और यहाँ पे मार्केट ने एग्जैक्टली अभी अगर आप देखेंगे तो टच नहीं किया है, देखिए मार्केट में ये लो। तो अगर इस कैंडल का लो टूटता है, ये जो अपनी आज कैंडल बनी है इसका लो अगर टूटता है दोस्तों, तो नेक्स्ट टारगेट का लेवल यही ट्रेंड लाइन रहेगी Banknifty के अंदर। अगर हम इसके ओ आई डेटा की बात करें Banknifty में पीसीआर वैल्यू अगर आप देखेंगे 0.59, तो ये भी नेगेटिव मूव को सपोर्ट कर रहा है। कल दोस्तों मार्केट ओपन होने के बाद ये चेंज हो जाए वो एक अलग चीज़ है। कॉल साइड का ओ आई डेटा देखेंगे 47,000 एंड पुट साइड का ओ आई डेटा देखेंगे 44,000, बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। 44,000 का लेवल अगर हम देखें दोस्तों तो देखिए मार्केट अगर बहुत तेज़ी से डाउन साइड आ जाता है तो ये लेवल आपका है 44,000। अगर नेगेटिव हुआ तो डेफिनेटली यहाँ तक मार्केट आ सकता है, बट दोस्तों अगर बुलिश होता है तो 47,000 का लेवल काफ़ी ज़्यादा अबव है दोस्तों, आपका लगभग ये लेवल है यहाँ पे, ठीक है। तो उससे पहले तो हमारे पास काफ़ी लेवल हैं। कॉल साइड के आप पहला लेवल तो ये देख लीजिए 45,477, उसके बाद नेक्स्ट लेवल 46,151 एंड थर्ड लेवल दोस्तों ये हो जाएगा 46,576। तो मल्टीपल आपको रिजेक्शन मिलेंगे 47,000 तक पहुंचने के लिए, ओके। तो बहुत फास्ट मोमेंटम अगर आ जाता है दोस्तों तो डेफिनेटली आपको मिल सकते हैं ट्रेड 47,000 तक।
अदरवाइज दोस्तों ये लेवल्स लगा दिए यहाँ पे, इन लेवल्स के अकॉर्डिंग हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे फिन Nifty की। जैसे एवरीवन, तो फिन Nifty का चार्ट 15 मिनट के टाइम फ्रेम में अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो ये भी अभी 50 EMA के नीचे ही है, ठीक है। तो बुलिश होने के लिए इसके ऊपर रीटेस्ट होकर सस्टेन हो तब हमें एक अच्छा कंफर्मेशन मिल जाएगा कि यस मार्केट बुलिश हो रहा है, ओके। और यहाँ पर एक लेवल है 20,321, इसके ऊपर अगर मार्केट सस्टेन होता है तो अच्छा मार्केट बुलिश हो सकता है दोस्तों। वहीं अगर हम बात करें बॉलिंजर बैंड की, तो बॉलिंजर बैंड अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये दोस्तों साइडवेज मूवमेंट दिखा रहा है, जैसे कि अभी फ़िलहाल अपना Banknifty भी दिखा रहा है। तो दोस्तों ये लेवल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। यहाँ से मार्केट देखिए साइडवेज वगैरह हो सकता है या फिर मार्केट दोस्तों यहाँ पे चैनल में हो सकता है। तो अगर कल मार्केट इस लेवल के ऊपर निकलता है तो ये चैनल तो दोस्तों मार्क करके रखिए ही फिन Nifty में और Nifty में और Banknifty में भी, क्योंकि मार्केट अगर डायरेक्ट ऊपर की तरफ मूवमेंट देता है तो ये दोस्तों इस चैनल का जो हाई लेवल है ये हमारा बन सकता है एज अ रिजेक्शन, और इसके ऊपर अगर मार्केट निकल जाता है दोस्तों तो काफ़ी अच्छे बुलिश के मूव आ सकते हैं। अगर हम इसके अकॉर्डिंग देखें तो हमारा जो लेवल रह सकता है वो रह सकता है 20,584, और उसके बाद अगर और मार्केट ऊपर जाता है तो नेक्स्ट लेवल होगा 20,777। बट फिर भी दोस्तों ये चैनल ज़रूर मार्क करके रखें, ये आपकी थोड़ी हेल्प करेगा जिससे आप ट्रैप में फंसने से बच जाएं। एक तो ये ट्रैप का पोर्शन, और एक दोस्तों यहाँ पे जब मार्केट अगर पहुँच जाए इस लेवल के आसपास तो एक बनेगा अपना ये वाला ट्रैप का लेवल, क्योंकि यहाँ से भी मार्केट वापस नीचे की तरफ आ सकता है दोस्तों। और आपको पता है जब मार्केट फास्ट गिरता है तो बहुत ज़्यादा बड़ी बात नहीं है 300-400 पॉइंट मार्केट में एक बार में आने के लिए, ठीक है। तो यहाँ से हमें रिवर्सल के भी ट्रेड देखने के लिए मिल सकते हैं। फिलहाल मार्केट एक साइडवेज रेंज में है। अगर बॉलिंजर बैंड दोस्तों कल एक्सपैंड होता है ब्रेकआउट के साथ साथ, मतलब यहाँ पे कोई एक अच्छी सी बुलिश की कैंडल बन जाती है और बॉलिंजर बैंड भी एक्सपैंड हो जाता है दोस्तों, तो मार्केट देखिए कॉन्टिन्यूसली ऊपर तो चलेगा। अब यहाँ तक पहुँचे या थोड़ा बहुत ऊपर जाके रुक जाए वो एक अलग चीज़ है, बट मार्केट कॉन्टिन्यूसली चलता तो है दोस्तों जब मार्केट में एक्सपैंड होता है बॉलिंजर बैंड, ओके। तो यहाँ पे अगर फ्लैट ओपन होकर ऊपर की तरफ जाता है कॉल साइड जा सकते हैं। अकॉर्डिंग टू this channel हम पहले टारगेट के लेवल लगा लेंगे इस चैनल के अकॉर्डिंग, तो इस चैनल का हाई हमारा पहला टारगेट का लेवल रहेगा। अगर यहाँ से रिवर्स होता है तो पुट साइड का ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं, ठीक है। ये कॉल साइड की बात हो गई। अगर मार्केट डाउन साइड की तरफ आता है दोस्तों तब भी आप यहाँ पे क्या करें, ये लेवल मार्क कर ही लें, ओके। अगर इसके नीचे रीटेस्ट होकर सस्टेन हो तब पुट साइड जाएं, क्योंकि मार्केट अगर इसके नीचे रीटेस्ट होकर सस्टेन होगा तो बॉलिंजर बैंड भी दोस्तों एक्सपैंड होगा, तब मार्केट कॉन्टिन्यूसली डाउन साइड चल सकता है। उस कंडीशन में टारगेट का लेवल एक तो हो जाएगा 19,899 एंड इसका भी अगर मार्केट ब्रेकडाउन करता है तो सिंपली दोस्तों डेली टाइम फ्रेम में आ जाएंगे और यहाँ पर भी हमें एक मिलेगी ट्रेंड लाइन, वो हम यहाँ पर कर लेंगे मार्क। देखिए यहाँ से ये ट्रेंड लाइन मार्क करेंगे तो हमारा जो नेक्स्ट टारगेट का लेवल बनेगा पुट साइड का, ओके, ये लेवल ब्रेक होने के बाद 19,899, तो सीधा टारगेट का लेवल है 19,700। अगर हम प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग देखें, यहाँ पर बॉलिंजर बैंड को बंद कर देते हैं, यस, तो प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग अगर हम लेवल्स देखें तो देखिए कोई खास लेवल नहीं है, मतलब एक ये एक सपोर्ट का लेवल आ रहा है यहाँ पे, ये लेवल, ओके, 19,642, और एक यहाँ पर गैप भी है दोस्तों, तो ये आपके मल्टीपल्स लेवल हो जाएंगे फिर डाउन साइड के। 19,736 पहला टारगेट का लेवल पुट साइड का, एंड इसके बाद नेक्स्ट टारगेट का लेवल आपका रहेगा 19,631। तो इस तरीके से दोस्तों हम फिन Nifty में ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। अगर हम इसके ओ आई डेटा की बात करें, यहाँ पर फिन Nifty की अगर हम पी सी आर वैल्यू देखेंगे 0.81, तो ठीक है, बुलिश तो नहीं है लेकिन अभी बुलिश की तरफ ज़रूर बढ़ा है मार्केट। अगर हम इसका पुट साइड का हाईएस्ट ओ आई डेटा देखेंगे 20,000 एंड कॉल साइड का ओ आई डेटा देखेंगे 21,000। 20,000 का लेवल अगर हम देखें तो दोस्तों कहीं ना कहीं देखें ये जो लेवल हमने बात की यहाँ पे कि अगर मार्केट नीचे आता है तो इसके नीचे रीटेस्ट होकर सस्टेन हो तब पुट साइड जाएं, तो ये लेवल आपका 20,000 के अराउंड है। तो यहाँ पे रीटेस्ट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि मार्केट यहाँ से वापस बुलिश हो सकता है, ध्यान रखिए। एक तो ये चीज़ हो गई। अगर हम 21,000 का लेवल देखें तो देखिए हमारे पास मल्टीपल रिजेक्शन के लेवल हैं, पहले ये लेवल मिल जाए उसके बाद हम 21,000 तक भी जा सकते हैं, तो ये हाई अपना हो जाएगा 21,000 का लेवल। तो दोस्तों ओवरऑल ये एनालिसिस है अपने कल के मार्केट के लिए। We hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, Vande Mataram. Thank you for watching.